Hello everyone, welcome to Education Zone channel. इस वीडियो में हम जामिया मिलिया इस्लामिया में जो अभी आज political science के पेपर हुए हैं उसके क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। देखेंगे कि क्वेश्चंस कैसे थे, एनालाइज करेंगे क्वेश्चन को। कुछ क्वेश्चंस इजी थे, कुछ क्वेश्चन uh, बहुत ज़्यादा फैक्चुअल थे, कुछ क्वेश्चन अच्छे थे, uh, लेकिन कुछ अजीब टाइप का रिपीट हो रहा था क्वेश्चन, यानी एक ही क्वेश्चन जो है वो दो बार पूछ दे रहा था इसमें, तो ये मुझे थोड़ा सा वियर्ड लगा। तो देखते हैं हम लोग कैसे कैसे क्वेश्चन थे, उसके क्या आंसर है। आ, ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बता देना चाह रहा हूँ कि political science के CUET के लिए जो टेस्ट सीरीज़ है वो हमारे चैनल पे आ चुके हैं। तो डिस्क्रिप्शन में जो दिए गए नंबर हैं आप उस पर कॉल करें और टेस्ट सीरीज़ के लिए कांटेक्ट करें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला जो इसका क्वेश्चन है काफ़ी ही इजी क्वेश्चन है कि डेमोक्रेसी को किसने डिफाइन किया था? Government of the people, by the people, for the people, तो अब्राहम लिंकन साहब ने किया था। ह्यूमन राइट डे कब मनाया जाता है? 10 दिसंबर को मनाया जाता है ये। N H R C India का संस्थापना कब हुआ था? तो ये 1993 में हुआ था, तो ऑप्शन ए सही है। uh, कौन सा आर्टिकल जो है वो राइट टू एजुकेशन से रिलेटेड है? तो आर्टिकल 21 ए है। आर्टिकल 340 इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में किस चीज़ से डील करता है? तो आर्टिकल 340 जो है वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जो बैकवर्ड क्लासेस के लिए कमेटी बनाने की बात है उससे डील करता है। तो इसमें जो ऑप्शन सी होना चाहिए था वो यहाँ पे है नहीं, तो ये आ, हो सकता है pdf में दिक्कत हो या ऐसे ही क्वेश्चन आए, I don't know, but वो उसी से उसी से रिलेटेड है। डॉक्ट्रिन ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो केशवानंद भारती केस से काफ़ी इजी क्वेश्चन आया है। आ, कौन सा आर्टिकल है जो प्रेसिडेंट रूल से रिलेटेड है? तो आर्टिकल 356 है। इमरजेंसी से रिलेटेड तीन ही आर्टिकल है, आर्टिकल 352, 356 एंड 360। आठ नंबर क्वेश्चन काफ़ी इजी है। Directive principle of state policy को हमने किस देश से बोरो किया है? तो हमने आयरलैंड से बोरो किया है इसे। Upper house of state legislature को क्या बोलते हैं? लेजिस्लेटिव काउंसिल बोलते हैं। काफ़ी इजी क्वेश्चन है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का सेटअप कब हुआ था? 1995 में हुआ था। ब्रिक्स का फुल फॉर्म क्या है? तो ब्रिक्स मतलब ही होता है Brazil, Russia, India, China, South Africa. The founder of scientific management school, तो इसके फाउंडर एफ डब्ल्यू टेलर साहब है। तेरह नंबर क्वेश्चन है कि dominant role in developing scientific management, तो इसमें हेनरी फोयल आंसर होगा क्योंकि इनका बहुत ज़्यादा रोल था इस स्कूल को डेवलप करने में। जो हॉथॉर्ने स्टडीज़ थे उसको वो किसके द्वारा करवाए गए थे? तो ये एल्टन मायो के द्वारा कराए गए थे। तो ये देखो पबएड से क्वेश्चन ठीक ठाक पूछ रहे हैं इसमें। उसके बाद है कि एक थ्योरी है सजेस्ट करती है कि people are motivated by a hierarchy of need. तो हायरार्की ऑफ नीड जहाँ पे आ गया ये अब्राहम मैस्लो का दिया हुआ कंसेप्ट था। आ, उसके बाद क्वेश्चन नंबर 16 कहता है कि इंडिया में आप सिटीजनशिप किस किस तरीके से ले सकते हो? तो इसमें डिसेंट, नेचुरलाइजेशन, रजिस्ट्रेशन सभी माध्यम से आप सिटीजनशिप इंडिया में ले सकते हो। जो सीबीआई है उसकी संस्थापना कब हुई थी? तो ये ऑप्शन नंबर सी सही होगा, 1963 में इसकी संस्थापना हुई थी। करंट अफेयर से क्वेश्चन एक पूछा हुआ है या कंटेम्प्रेरी बोल सकते हैं कि जो एक फास्टेस्ट ट्रेन आई है ट्रेन 18, उसका नाम क्या रखा गया है, और इस क्वेश्चन को उन्होंने रिपीट किया है, तो इसका आंसर वंदे भारत एक्सप्रेस होगा, आप सबको पता होगा, तो ऑप्शन बी सही है।
उसके बाद है कि पहली चीफ मिनिस्टर, पहली महिला चीफ मिनिस्टर स्टेट्स की कौन है इंडिया में, तो वो सुचेता कृपलानी है, वो उत्तर प्रदेश की थी। 1963 से शायद 1967 के टर्म में ये चीफ मिनिस्टर रही थी, तो ये पहली महिला चीफ मिनिस्टर है इंडिया में। उसके बाद क्वेश्चन है कि which will be the host country of G twenty in two thousand twenty three, इसका आंसर इंडिया होगा। इंडिया में जम्मू एंड कश्मीर शायद इसको होस्ट कर रहा है। तो करंट अफेयर से क्वेश्चन पूछे हुए हैं। होम रूल लीग किसके द्वारा संस्थापना इसका हुआ था, तो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा हुआ था। बाईस नंबर क्वेश्चन था कि public health and sanitation, hospital and dispensaries, ये कौन सी एंट्री कौन से लिस्ट में है, स्टेट लिस्ट, कंकरेंट लिस्ट और यूनियन लिस्ट। तो आपको पता है कि शेड्यूल सेवन में तीन लिस्ट है, एक लिस्ट है जिस पे सेंट्रल लॉ बना सकता है, एक लिस्ट है जिस पे स्टेट लॉ बना सकता है और एक लिस्ट है जिस पे दोनों लॉ बना सकते हैं। तो ये एक्चुअली स्टेट लिस्ट में है, ये शायद एंट्री नंबर सिक्स या सेवन पे है, पब्लिक हेल्थ एंड सैनिटेशन और hospital and dispensaries. Question number twenty three जो है स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमेटी 1955, तो इसका आंसर फजल अली होगा। आपको पता है अलग अलग कमीशन बने थे, है ना, तो उसमें फजल अली कमीशन जो है वो लास्ट में बना था, तो <clears throat> ऑप्शन नंबर सी सही है। कौन सा लैंग्वेज एट्थ शेड्यूल में नहीं है, तो देखो नेपाली भी है, कश्मीरी भी है, कोंकणी भी है। यहाँ पे कंफ्यूज हो जाएंगे बहुत सारे लोग कि नेपाल तो अलग देश है, नेपाली नहीं होगा, लेकिन नेपाली एक लैंग्वेज है, वो शायद 1993 में ऐड हुआ था, तो नेपाली एक लैंग्वेज है, आ, कश्मीरी भी है, कोंकणी भी है, इंग्लिश शेड्यूल्ड लैंग्वेज नहीं है, ये हमारे भारत में शेड्यूल्ड लैंग्वेज नहीं है। ट्वेंटी फाइव क्या है कि आ, ये करंट अफेयर से अगेन क्वेश्चन है कि कौन सा अरब कंट्री है जो इजराइल के साथ उसका पहला पीस डील हुआ था, इसका ऑप्शन इजिप्ट होना चाहिए, करंट का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है कि देखो अगेन रिपीट किया है वही क्वेश्चन, ट्रेन एटीन का नाम बदल के वंदे भारत। तो ये मुझे थोड़ा सा अजीब लगा कि कोई यूनिवर्सिटी अपना पेपर ले रही है, वो भी नेशनल लेवल पे पेपर ले रही है, और वो ऐसे सिली मिस्टेक कैसे कर सकती है। ट्राई का फुल फॉर्म पूछा है तो बड़ा सिंपल है, telecom regulatory authority of India, option number D. कितने हाई कोर्ट है इंडिया में? पच्चीस हाई कोर्ट है। Lesbian, gay, bisexual, transgender, queer, LGBT का प्राइड मंथ, तो अभी ये प्राइड मंथ ही चल रहा है जून, तो जून जो है वो प्राइड मंथ है। हीराकुंड प्रोजेक्ट महानदी नदी के ऊपर में है। मैन ईटर्स ऑफ कुमाऊन जो है वो जिम कॉर्बेट के द्वारा लिखी गई किताब है। उसके बाद थर्टी टू नंबर क्वेश्चन पूछा है मैच ऑफ द फॉलोइंग, इसमें अगर आपको पता है कि साइंटिफिक मैनेजमेंट के जो है एफ डब्ल्यू टेलर उससे रिलेटेड है, तो वन का जो ऑप्शन फोर है, सॉरी थ्री जो है वो सही है, तो इसका ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही होगा। आ, उसके बाद अगर हम देखें तो first past the post system तो यूएसए में है, आ, अगर आपको ये एक आंसर पता है तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसमें सही होगा।
इसके बाद है कि स्टेटमेंट है कि किसने कहा था कि रिलीजन के बारे में जो कहते हैं कि पॉलिटिक्स को रिलीजन से कोई मतलब नहीं है, वो रिलीजन को नहीं जानते। तो those who say that religion has nothing to do with politics do not know what religion means, तो वो महात्मा गांधी ने कहा था। इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा। पैंतीस नंबर क्वेश्चन देखो, माइकल वोल्जर के द्वारा किताब लिखी गई थी स्फीयर ऑफ जस्टिस, तो बी का अगर थ्री है तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, है ना, इसमें बी का थर्ड ऑप्शन सही है। आ, उसके बाद थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि कौन सा इसमें से डायरेक्टिव प्रिंसिपल नहीं है, तो इसमें देखोगे तो आ, जो बी नंबर ऑप्शन है कि protection of language script and culture, तो ये माइनॉरिटी राइट है, ये हमारे फंडामेंटल राइट है, तो ये डायरेक्टिव प्रिंसिपल नहीं है, फंडामेंटल राइट। उसके बाद है कि politics and state in India, तो ये थोड़ा सा स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, जोया हसन के द्वारा लिखी गई ये किताब है। रिजर्वेशन जो है शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए कौन से आर्टिकल से दिया जाता है, आ, कौन से आर्टिकल में इसकी बात की गई है, तो आर्टिकल 335 जो है उससे रिलेटेड है। आ, उसके बाद है थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन की जो लीग ऑफ नेशन है, तो वो आपको पता है वुड्रो विल्सन साहब का आइडिया था कि लीग ऑफ नेशन आना चाहिए। इंडो बांग्लादेश रिलेशन में जो डिस्प्यूट है वो किसके कारण है, तो तीस्ता रिवर डिस्प्यूट जो है वो हमेशा से इंडो और आ, मतलब इंडिया और बांग्लादेश के रिलेशन को थोड़ा सा स्ट्रेन करता है। डिपेंडेंसी जो एजी गुरनर फ्रैंक का था नाइनटीन सिक्सटीज़ में, वो मेनली लैटिन अमेरिकन कंट्रीज़ पे उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था अपना, तो इसका आंसर लैटिन अमेरिका ही होना चाहिए। और उसके बाद है कि आपको अरेंज करना है ये जितने भी चीज़ें हुई हैं, जैसे नेहरू रिपोर्ट कब लिखी गई, क्विट इंडिया मूवमेंट, तो इसमें मेनली आपको डेट पता होना चाहिए था। इसमें सबसे लास्ट जो है वो क्विट इंडिया मूवमेंट हुआ है, और सबसे अगर कोई हम ऑप्शन देखें जिसमें टू नंबर सबसे लास्ट में है तो ऑप्शन नंबर सी है, तो मुझे लगता है कि ऑप्शन नंबर सी ही इसका सही होना चाहिए और ऑप्शन नंबर सी ही इसका सही होगा। आ, कौन सा स्टेट है जिसमें बाई कैमरा लेजिस्लेचर नहीं है, तो उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और बिहार में बाई कैमरा लेजिस्लेचर है, तो केरल में नहीं है। उसके बाद है कि कौन-कौन से केस से कौन-कौन रिलेटेड थे, तो नासिक केस से विनायक सावरकर रिलेटेड थे। आ, तो ए का अगर आप फोर देखते हो तो ए का फोर सी नंबर ऑप्शन में है, बी का अगर हम देखते हैं तो वन है, यानी बनारस केस से सचिंद्रनाथ सन्याल थे, काकोरी से राम प्रसाद बिस्मिल थे और लाहौर से भगत सिंह थे। A federal India design for change ये लिखी गई है रसीउद्दीन खान के द्वारा, तो थोड़ा सा ये टफ क्वेश्चन मुझे मैं कह सकता हूँ कि है। उसके बाद है कि सबल्टर्न स्टडीज़ में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन किसका है इंडिया में, तो रंजीत गुहा साहब का है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। उसके बाद है कि कौन से इसमें से प्रोटागनिस्ट नहीं है managerial view of public administration पे, तो हेनरी फोयल साहब नहीं है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। क्वेश्चन नंबर 48 देखिए तो Hobbes theory of social contract जो है वो कौन से बुक में एक्सप्लेन किया गया है, तो लेवियंथम उनकी किताब लिखी गई थी जिसमें उन्होंने इस चीज़ को एक्सप्लेन किया है। टू ट्रीटीज़ ऑफ गवर्नमेंट जो है वो जॉन लॉक के द्वारा लिखी गई है। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन देखते हैं, ग्लोबलाइजेशन का जो कॉइनिंग है वो थियोडार लेविट ने किया था, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। 51 नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि कौन सा न्यूज़पेपर या जर्नल है जिससे गांधी एसोसिएटेड नहीं है, तो वो विट्ठल विध्वांसक जो है उससे है। नवजीवन, हरिजन, यंग इंडिया, ये सब इससे सबसे गांधी एसोसिएटेड थे।
उसके बाद 52 नंबर क्वेश्चन थोड़ा सा टफ है क्योंकि इसमें पूछा हुआ है कि Rabindranath Tagore and consciousness of nationality, तो ये टाइटल्ड ऐसे किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखो कार्ल मार्क्स और हेगल तो नहीं होगा क्योंकि ये रविंद्रनाथ टैगोर से पहले के हैं। ईसा बर्लिन और कार्ल पोपर में मैं कंफ्यूज हूँ, तो मुझे जहाँ तक लगता है कि ईसा बर्लिन होनी चाहिए। आई डोंट नो, अब इसका आंसर सही अब जब आंसर किया जाएगा तब पता लगेगा। क्वेश्चन नंबर 53 देखते हैं, लाइफ डिवाइन, बहुत ही इजी क्वेश्चन, श्री अरबिंदो के द्वारा लिखा गया है। बुक बीजक, तो बीजक जो किताब है उसमें कबीर के जो जितने भी फिलोसॉफिकल टीचिंग्स है वो हैं। सत्यशोधक समाज जो है ज्योतिराव फूले के द्वारा बनाया गया था। Arabic translation of Patanjali Yoga Sutra जो है वो अल बुरूनी ने किया था, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। क्वेश्चन नंबर 57 देखें कि guilty man of India's partition ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये राम मनोहर लोहिया के द्वारा लिखी गई है, तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा। Who among the following was the founder of Brahmo Samaj in Bengal? Raja Ram Mohan Roy साहब थे। बहुत ईजी क्वेश्चन है। Who won the bid to construct new parliament? तो ये टाटा कंपनीज, टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड ने जीता था इसको, तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा। 60 नंबर क्वेश्चन देखें कि किसने कहा था कि आर्टिकल 32 जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ है वो heart and soul of Indian constitution का, तो भीमराव अंबेडकर साहब ने कहा था। क्रिटिक ऑफ प्योर रीजन किसके द्वारा लिखा गया है? तो क्रिटिक ऑफ प्योर रीजन जो है वो इमैनुअल कांत के द्वारा लिखा गया है। एक बुक है imagined communities reflection on the origin and spirit of nationalism, तो ये बेनेडिक्ट एंडरसन की किताब है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। उसके बाद है कि किसने कहा था कि जो मास्टर कांग्रेस है वो मास्टर ऑफ असेंबली है, तो ग्रैनविल ऑस्टिन इसका सही होना चाहिए, ऑप्शन नंबर बी सही होना चाहिए। Sixty four black skin and white mask, ये फ्रेंच फेनन की लिखी गई किताब है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। One second, sixty five number question देखते हैं, प्रिजन नोटबुक्स, तो ये एंटोनियो ग्रामसी की लिखी गई है, मार्क्सिस्ट थे ये। Peaceful coexistence between USA and USSR, ये क्रुश्चेव के द्वारा स्टार्ट किया गया था, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट दो पॉलिसीज गोर्बाचेव के द्वारा स्टार्ट करे गए थे। Nuclear weapon and foreign policy, तो ये किताब हेनरी किसिंगर की लिखी हुई है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ओआईसी जो है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज़, तो इसमें कुल 57 देश हैं, तो ऑप्शन नंबर बी सही होगा। सेवेंटी नंबर क्वेश्चन करंट अफेयर से है कि 1 फरवरी 2021 को कौन से डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट में मिलिट्री कू हुआ था? तो मुझे जहाँ तक लगता है म्यांमार इसका सही आंसर होना चाहिए। बाय द वे उस समय के करंट अफेयर से मैं ज़्यादा अपडेटेड नहीं हूँ, तो you can check it, cross check it. Nobel peace पुरस्कार फिर uh, जो आपका करंट अफेयर है उससे क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो इसमें मरिया रेसा और दिमित्री मुरातोवो को मिला था, एक फिलीपींस से है एक रसिया से है, तो इनको नोबेल पीस पुरस्कार मिला था सेवेंटी वन का सी आंसर सही होगा। जर्मन यूनिफिकेशन 1990 में हुआ था, ऑप्शन नंबर ए सही है। क्यूबन मिसाइल क्राइसिस उन्नीस सौ बासठ नाइनटीन सिक्सटी टू में हुई थी। 73 नंबर क्वेश्चन। 74 है कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस कहाँ लोकेटेड है, तो ये हेग में लोकेटेड है, नीदरलैंड्स में है। Simple question, option number C सही होगा। यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में कितने एमिरेट्स है, तो उसमें कुल छः एमिरेट्स है, तो ऑप्शन नंबर बी सही होगा। Belt and road initiative China के द्वारा स्टार्ट करी गई है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। F A T F financial action task force, तो ये इसका फुल फॉर्म ही पूछ दिया है, तो ऑप्शन नंबर ए सही है। ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस जो है वो जुलाई 1944 में हुई थी, ऑप्शन नंबर ए अगेन सही है। वर्सेल्स की ट्रीटी कब हुई थी, तो एक्चुअली ये स्टार्ट हुई थी 19 में, ख़त्म हुई थी 20 में, तो I don't know उसमें उसमें 19 ही सही होना चाहिए क्योंकि पूरा 19 ये ट्रीटी चला था, तो ये हुआ था 1919 में, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। Rise and fall of the great powers, तो ये पॉल केनेडी की लिखी हुई किताब है। आ, उसके बाद है कि कितने नॉन परमानेंट मेंबर होते हैं सिक्योरिटी काउंसिल में, तो कुल 10 नॉन परमानेंट मेंबर होते हैं, 5 परमानेंट मेंबर होते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा। Author of idea of justice, तो थ्योरी ऑफ जस्टिस जैसे जॉन रॉल्स की है, idea of justice Amartya Sen की है। 82 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही होगा। uh, फिर करंट से क्वेश्चन है कि डायरेक्टर जनरल कौन है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के, तो ये टेड्रोस एधनॉम गैब्रियसस, जो भी इसका प्रोनाउंसिएशन करो तो सी नंबर जो ऑप्शन है वो सही है। कौन सा कंट्री है जो यूरोपियन यूनियन से निकल गया 2020 में, सबको पता है ब्रेग्जिट यानी Britain exit. Liberty equality fraternity ये फ्रेंच रेवोल्यूशन का स्लोगन था। O A U, O A S, ASEAN, SAARC ये क्या है, ये सारे रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से अगर हम माने तो फंडामेंटल राइट का कोई वैल्यू नहीं है, अगर ये फंडामेंटल राइट नहीं है तो, तो वो कौन फंडामेंटल राइट है, तो जिसको अंबेडकर साहब ने हार्ट एंड सोल कहा, यानी right to constitutional remedies, article 32। Panchayati Raj system seventy third constitutional amendment आया, question number sorry option number D सही होगा। उसके बाद है चेयरपर्सन ऑफ नीति आयोग, तो वो प्राइम मिनिस्टर ही होते हैं, तो नरेंद्र मोदी साहब जो है वो चेयरपर्सन है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। पहला जिनेवा कन्वेंशन कब हुआ था, तो पहला जिनेवा कन्वेंशन जो है वो 1864 में हुआ था। यू आई डी आई का फुल फॉर्म तो unique identification authority of India, option number A सही होगा। सुएज कनाल कौन से दो आ, सागर यानी सी को जोड़ती है, तो मेडिटेरियन और रेड सी को जोड़ती है, सिंपल क्वेश्चन, और ऑप्शन नंबर ए सही होगा। 93 में है कि ईयू कौन से ट्रीटी से आया था, तो ट्रीटी ऑफ मैस्ट्रिच से आया था, ऑप्शन नंबर डी इजी है, अगर आपने ईयू पढ़ा होगा तो आपको पता होगा। क्वेश्चन नंबर 94 कि साउथ चाइना सी में कौन है जो अपना क्लेम नहीं करता आइलैंड, ऑब्वियसली इंडिया नहीं करता है क्योंकि चाइना, वियतनाम, फिलीपींस करते हैं। 95 है कि राइट टू एजुकेशन कौन सा फंडामेंटल राइट जो है वो कौन से अमेंडमेंट से आया था? तो ये एट्टी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से आया था। 96 नंबर क्वेश्चन है कि जो वर्ड सेकुलर है वो कब जोड़ा गया था? तो ये फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट से जोड़ा गया था। आ, फिर अगेन रिपीटेड क्वेश्चन कि पहली आ, महिला चीफ मिनिस्टर कौन है? तो इसका सुचेता कृपलानी अगेन वही आंसर। माओ ज़ेदुंग चाइना से रिलेटेड है, फिदेल कास्त्रो क्यूबा से रिलेटेड है, मार्गरेट थैचर यूनाइटेड किंगडम से, व्लादिमीर लेनिन सोवियत से, तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही होगा। 99 नंबर क्वेश्चन है स्ट्रक्चर ऑफ साइंटिफिक रेवोल्यूशन, तो ये थॉमस कून की लिखी हुई किताब है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। और कौन सा कंट्री होस्ट करेगा जी ट्वेंटी दो हज़ार तेईस में, फिर रिपीट किया इसको, ऑप्शन नंबर डी जो है सही है, इंडिया। तो 100 क्वेश्चन के हमने आ, सबसे पहले आंसर आपको यहाँ पे प्रोवाइड किए हैं। आ, जितने भी हमने आंसर प्रोवाइड किए हैं उसमें 99% जो आंसर है वो सही है। एक दो हो सकता है इधर उधर हो सकता है, बट 99% जो आंसर है वो सही है। तो आप यहाँ से मिला लो आपको कितने नंबर आ रहे हैं। अगर आपको इसमें 80 एबव आ रहे हैं तो फिर आपके चांसेस है कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा। फिर इसमें कैटेगरीज़ हैं तो फिर तो खैर रिज़ल्ट आने के बाद ही पता चलेगा। अभी आप ये मिला सकते हो कि आपको कितने नंबर आ रहे हैं। सो थैंक्स फॉर वाचिंग। और अगेन मैं आप लोग को रिमाइंड करा दूं कि हमारे सी यू ई टी का जो टेस्ट है, मॉक टेस्ट है, वो आने वाला है एक जुलाई से, तो उसको Subscribe करें और चैनल को Subscribe करें, लाइक करें। Thank you, thanks for watching.